परिचय बच्चों, आज हम त्रीविमिय जयामिती को जानेंगे. क्या तुम जानते हो कि त्रीविमिय जयामिती क्या होती है? सर, त्रीविमिय जयामिती में हम X, Y तथा Z अक्ष पर गर्ना करते हैं. बहुत अच्छा, और इन तीन अक्षों के बीच का कौन कितने डिगरी का होता है? सर, अक्षों के बीच का कौन 90 डिगरी का होता है? ठीक कहा, तो आओ इस पार्ट में त्रीविमिय जयामिती के बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे. इस पार्ट में आप त्री विमिये जयामिती को जानेंगे उद्देशे इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक रेखा का दिक को जया तथा दिक अनुपात ग्याद करना हमश्ठी में एक रेखा का समिकरन दो रेखाओं का कों ग्याद करना दो रेखाओं के बीच लगुत्तम धूरी ग्याद करना सम्तल का समिकरन ग्याद करना दो रेखाओं की सम्तलियता ग्याद करना दो सम्तलों के बीच का कौन ग्याद करना एक सम्तल से एक बिंदू की दूरी ग्याद करना एक रेखा और एक बिंदू के बीच की दूरी ग्याद करना एक रेखा की दिक कोज्या और दिक अनुपाथ यदि एक सरल रेखा X अक्ष, Y अक्ष तथा Z अक्ष से क्रमशा, अलफा, बीटा तथा गामा कोन बनाती हैं, तब कौस अलफा, कौस बीटा, कौस गामा सरल रेखा की दिक कोज्याएं कहलाती हैं. दिक कोज्याओं को प्राया L, M, N के रूप में निरूपित किया जाता है. तीन संख्याएं जो एक रेखा की दिक कोज्याओं के सवानुपाती हैं, एक रेखा के लिए दिक अनुपात कहलाती हैं. यदि A, B तथा C एक रेखा के दिक अनुपात हैं, तब A बराबर लेमडा L, B बराबर लेमडा M, C बराबर लेमडा N. एक रेखा की दिक कोज्याओं के मद्धे संबंध. यदि L, M, N एक रेखा की दिक कोज्याओं हों, तब L वर्ग जमा M वर्ग जमा N वर्ग बराबर होगा एक के. प्रमान, माना की O मूल बिंदू है तथा P एक बिंदू है जिसके निर्देशांक X, Y, Z इस तरह हैं की O P की लंबाई R है. तब X पराबर LR, Y पराबर MR, Z पराबर NR, O तथा P के मद्धिदूरी के सूत्र से दो बिंदूओं से गुजरने वाली डिक कोज्याएं. माना की L, M, N रिखा P1, P2 की दिक को जाएं हैं एवं ये X, Y तथा Z अक्ष से क्रमशा, अलफा, बीटा तथा गामा कौन बनाती हैं. दिक को जाएं 69, 60 दी गएं हैं. L पराबर कौस अलफा पराबर X2 घटा X1 बटा डी. M पराबर कौस पीटा पराबर Y2 घटा Y1 बटा डी. N पराबर कौस गामा बराबर Z2 घटा Z1 बटा डी. D बराबर वर्ग मूल X2 घटा X1 बटा जमा Y2 घटा Y1 बटा जमा Z2 घटा Z1 बटा डी. उधारन दू बिंदूओं एक आठ घटा 5 तथा घटा 2 घटा 9 पांच से गुजरने वाली रेखा की दिक कोजिया ग्याद कीजिए. हल माना की D दो बिंदूओं के मद्ध की दूरी है एवं इसका मान निम्न सूत्र द्वारा ग्याद किया जा सकता है. दी बडाबर वर्गमुल X2 घटा X1 वर्ग जमा Y2 घटा Y1 वर्ग जमा Z2 घटा Z1 वर्ग D बराबर वर्ग मोल घटा दो घटा एक वर्ग जमा घटा नौ घटा आट वर्ग जमा पांच जमा पांच वर्ग D बराबर वर्ग मोल तीन वर्ग जमा सुत्रा वर्ग जमा दस वर्ग D बराबर वर्ग मोल नौ जमा दो आठ नौ जमा सौ D बराबर 398 का वर्ग मूल D बराबर 19.94 D गोजियों को इस प्रकार दिया जाता है L बराबर घटा 3 बटा 19.94 M बराबर घटा 17 बटा 19.94 N बराबर 10 बटा 19.94 समश्टी में रेखा का समिकरण एक दिये गए सदिश्वी के समानान तर तथा एक दिये कए बिंदू से होकर गुजरने वाली रेखा का समिकरण रेखा L पर बिंदू P शूने चाहन कीजिए तथा अशूने सदिश्वी रेखा के समानतर है रेखा L सदिश्वी के समानतर तथा P शून से गुजरने वाली अद्वित ये रेखा है अब P रेखा L में है यदी और केवल यदी सदिश P शूने P सदिश V के समानतर है अता सदिश P शूने P बराबर सदिश O P घटा सदिश O P शूने बराबर सदिश R घटा सदिश R शूने कुछ अदिश T के लिए ये स्थिती सदिश R घटा सदिश R शूने बराबर T सदिश V के बराबर है समिकरन सदिश आर घटा सदिश आर शून ने बराबर ती सदिश वी रेखा एल का सदिश समीकरण कहलाता है रेखा का कारतिय समीकरण माना कि बिंदू P शून के निर्दिशांग X1, Y1, Z1 है तथा रेखा के दिकनुपात ABC है और बिंदू P के निर्दिशांग XYZ है तब रेखा एल के कारतिय समीकरण है X घटा X1 बटा A बराबर Y घटा Y1 बटा B बराबर Z घटा Z1 बटा C एवं यदि L, M, N रेखा एल के दिक कोजिया है तब कारतिय समीकरण को इस परकार लिखा जा सकता है X घटा X1 बटा L बराबर Y घटा Y1 बटा M बराबर Z घटा Z1 बटा N दो बिंदों से होकर गुजरने वाली रेखा का समीकरण माना की सदिश रेखा L पर A, B तथा R के क्रमशा A, X1, Y1, Z1, B, X2, Y2, Z2 तथा P, X, Y, Z धनात्मक सदिश है तब रेखा L का सदिश समीकरण है सदिश R बराबर सदिश A जमा लेम्डा सदिश P घटा सदिश A लेम्डा वास्तविक संख्या के अंतर गताता है रेखा के कार्तिय समीकरण रेखा L का कार्तिय समीकरण X घटा X1 बटे X2 घटा X1 बराबर Y घटा Y1 बराबर Z घटा Z1 बराबर Z2 घटा Z1 उधारण सदिश 3 कैप I जमा दो कैप J घटा कैप K के समना अंतर तथा 1-2-3 से होकर जाने वाली रेखा का समीकरण ग्याद कीजिए हल दिया गया है सदिश V बराबर 3 कैप I जमा दो कैप J घटा कैप K आर शुन ने बराबर 1-2-3 बराबर कैप I जमा दो कैप J जमा तीन कैप K अता रेखा का सदिश समीकरण आर बराबर कैप I जमा दो कैप J जमा तीन कैप K जमा तीन कैप I जमा दो कैप J घटा कैप K बराबर 1-3 T कैप I जमा दो जमा दो ती कैप J जमा तीन घटा T कैप K दो रेखाओं के बीच का कौन माना की L1 तथा L2 क्रमजा A1, B1, C1 तथा A2, B2, C2 दिक अनुपातों के साथ मूल बिंदू O से होकर गुजरने वाली रेखा है माना की P रेखा L1 पर कोई बिंदू है तथा Q रेखा L2 पर कोई बिंदू है तब दो दिक रेखाएं O, P तथा O, Q है माना की थीटा O, P तथा O, Q के मथे एक निवन कौन है तब कौन थीटा निवननुसार दिया जाता है कौस थीटा पराबर मापांग A1, A2 जमा B1, B2 जमा C1, C2 बटा वर्क मोल A1 वर्ग जमा B1 वर्ग जमा C1 वर्ग गुणा वर्क मोल A2 वर्ग जमा B2 वर्ग जमा C2 वर्ग माना की रेखा L1 के लिए दिक को जियाएं L1, M1, N1 तथा रेखा L2 के लिए दिक को जियाएं L2, M2, N2 हैं तब कौन थीटा को निवननुसार दिया जाता है कौस थीटा पराबर मापांग L1, L2 जमा M1, M2 जमा N1, N2 महतबून बिंदू यदि रेखा लमवत है इसका तात पर है कि यदि थीटा पराबर नपे टिकरी है तब A1, A2 जमा B1, B2 जमा C1, C2 पराबर 0 यदि रेखा लमवत है इसका तात पर है कि यदि थीटा पराबर 0 डिकरी है तब A1 पटा A2 बराबर B1 पटा B2 बराबर C1 पटा C2 यदि रेखाओं को इस प्रकार दिया जाता है सदिश R पराबर सदिश A1 जमा लेमडा सदिश B1 सदिश R पराबर सदिश A2 जमा मिउ सदिश B2 तब कॉस थीटा पराबर मापांक सदिश B1 गुना सदिश B2 बटा मापांक सदिश B1 गुना सदिश B2 कार्थिय रूप में दो रेखाओं के बीच का कोंड थीटक निम्ननुसाड दिया जाता है कौस थीटा पराबर मापांक A1 A2 जमा B1 B2 जमा C1 C2 बटा वर्ग मूल A1 वर्ग जमा B1 वर्ग जमा C1 वर्ग कुणा वर्ग मूल A2 वर्ग जमा B2 वर्ग जमा C2 वर्ग उधारण रेखाओं के मद्धिककों ग्याद करें सदिश आर बराबर कैप I जमा 5 कैप J घटा 7 कैप K जमा लेम्टा दो कैप I घटा 3 कैप J जमा 6 कैप K दिया गया है सदिश आर बराबर कैप I जमा 5 कैप J घटा 7 कैप K जमा लेम्टा 2 कैप I घटा 3 कैप J जमा 6 कैप K सदिश आर बराबर 4 कैप I घटा 8 कैप J जमा 2 कैप K जमा लेम्डा 7 कैप I जमा 5 कैप J जमा 9 कैप K दिया गया समीकरों की तुलना निम्न समीकरों से करने पर सदिश आर बराबर सदिश A1 जमा लेम्डा सदिश B1 सदिश आर बराबर सदिश A2 जमा मियू सदिश B2 यहां सदिश B1 पराबर 2 कैप I घटा 3 कैप J जमा 6 कैप K सदिश B2 बराबर 7 कैप I जमा 5 कैप J जमा 9 कैप K दो रेखाओं के मद्धिकों का मान निम्न नुसार दिया जाता है कौस थीटा बराबर मापांक सदिश B1 गुणा सदिश B2 बटा मापांक सदिश B1 गुणा मापांक सदिश B2 कौस थीटा बराबर 2 कैप I घटा 3 कैप J जमा 6 कैप K 14 घटा 15 जमा 54 भाग 7 गुणा 12.44 बराबर मापांक 53 बटा 87.08 थीटा बराबर कौस इन्वर्स 53 बटा 87.08 थीटा बराबर 52.51 डिगरी दो रेखाओं के बीच की लगुत्तम दूरी, दो त्रियक रेखाओं के बीच की दूरी यदि दो रेखाओं L1 और L2 त्रियक हैं, अर्थात वे ना ही समनांतर हैं और ना ही पतिच्छे तक हैं, तब दो त्रियक रेखाओं के लंबवत एक अन रेखा L3 लगुत्तम दूरी की रेखा कहलाती है. यदि PQ रेखा L3 का रेखा खंड है, जो दो त्रियक रेखाओं L1 और L2 से मिलती है, तब PQ को L1 तथा L2 के बीच की लगुत्तम दूरी कहा जाता है. यदि दो त्रियक रेखाओं निम्न हों, तब सदिश R बराबर सदिश A1 जमा Lambda सदिश B1, सदिश R बराबर सदिश A2 जमा मियू सदिश B2, तब लगुत्तम दूरी D है. D पराबर मापांक डॉट कुणन सदिश A2 घटा सदिश A1 एवं मापांक क्रोस कुणन सदिश B1 तथा सदिश B2 भाग मापांक क्रोस कुणन सदिश B1 तथा सदिश B2. यदि दो रेखाओं के बीच की लगुत्तम दूरी शूने है इसका ताथ पर ये है कि रेखाओं प्रतिछे तक हैं या एक यही समतल में है कार्तिय रूप में रेखाओं के बीच की लगुत्तम दूरी एल एक एक घटा एक बटा एक बराबर वाई घटा वाई एक बटा बी एक बराबर जड़ घटा जड़ एक बटा सी एक पंक्ति अनुसार चारणिक बांपांक प्रतम पंक्ति एक दो घटा एक एक वाई दो घटा वाई एक जड़ घटा जड़ घटा जड़ एक जड़ घटा जड़ एक 2 तिय पंक्ति A1, B1, C1 3 तिये पंक्ति A2, B2, C2 बटा वर्ग मोल B1, C2 घटा B2, C1 वर्ग जबां C1, A2 घटा C2, A1 वर्ग जबां A1, B2, G2, A2, B1 वर्ग समानता रेखाओं के बीच की दूरी माना की दू समानता रेखाएं L1 तथा L2 निम्ननुसार दी गई है सदिश R बराबर सदिश A1 जमा लेम्डा सदिश B सदिश R बराबर सदिश A2 जमा म्यू सदिश B जहां S इस्थिती सदिश A1 के साथ रेखा L1 पर कोई बिंदू है तथा T इस्थिती सदिश A2 के साथ रेखा L2 पर कोई बिंदू है एवं सदिश B प्रतेक रेखा की दिशा है यदि TP दूरेखाओं के बीच की दूरी है तब TP बराबर मापांग क्रॉस कुरन सदिश B एवं सदिश A तो और सदिश A एक के बीच का अंतर बटा मापांग सदिश B उधारण रेखाओं L1 तथा L2 के बीच की लगुत्तम दूरी ग्याद कीजिए जिसके सदिश का समीकरण निमने लिखित है सदिश R बराबर कैप आई जमा तीन कैप जे जमा पांच कैप के जमा लेंडा घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के सदिश R बराबर दो कैप आई घटा कैप जे जमा लेंडा कैप आई जमा चार कैप जे जमा पांच कैप के हल दिया गया है सदिश R बराबर कैप आई जमा तीन कैप जे जमा पांच कैप के जमा लेंडा घटा कैप आई जमा दो कैप जे जमा तीन कैप के सदिश R बराबर 2 कप आई घटा कप J जमा लेंडा कप आई जमा 4 कप J जमा 5 कप K दिये गए समिकरण की तुलना निम्न समिकरण से करने पर सदिश R बराबर सदिश A1 जमा लेंडा सदिश B1 सदिश R बराबर सदिश A तो जमा μू सदिश B दो हम पाते हैं सदिश A एक पराबर कैप I जमा 3 कैप J जमा 5 कैप K सदिश B एक बराबर घटा कैप I जमा 2 कैप J जमा 3 कैप K सदिश A तो बराबर 2 कैप I घटा कैप J सदिश B दो बराबर कैप I जमा 4 कैप J जमा 5 कैप K सदिश A तो घटा सदिश A बराबर कैप I घटा 4 कैप J घटा 5 कैप K अब सदिश भी एक तथा सदिश भी दो क्रॉस कुड़न है घटा कैप आई जमा दो कैप चे जमा तीन कैप के क्रॉस कैप आई जमा चार कैप चे जमा पांच कैप के बराबर सानडिक पंक्ति अनुसार प्रतम पंक्ती कैप आई कैप चे कैप के दित्य पंक्ती घटा एक, दो, तीन, त्रित्य पंक्ती एक, चार, पांच बड़ाबर घटा दो कैप आई, जमा आठ कैप चे, घटा छै कैप के, सधिश बी एक तथा सधिश बी दो के क्रोस कोणन का मापांग बड़ाबर चार जमा चाउंसट जमा चाटीस का वर्गमोल, इस प्रकार रेखाओं के बीच की लगुत्तमदूरी को निम्न प्रकार से दिया जाता है, पराबर मापांग, घटा दो, घटा बड़तीस जमा तीस, बटा एक सो चार का वर्गमोल, पराबर चार बटा वर्गमोल, एक सो चार, समतल एक समतल की इस तरह की सतय होती है किस पर किनिदू बिंदूँ एविक के लिए पूरा रेखाओं खंड एविक पर स्थित होता है, अठाद रेखाओं एविक के प्रतेक बिंदू सतय पर स्थित हैं अभी लंब रूप से समतल का समीखरण एक समतल पर विजार कीजिए जिसकी मूल बिंदू से लंबवत दूरी D है D शुन के पराबर नहीं है यदि सदिश O N मूल बिंदू से समतल पर अभिलंब है तथा gap N सदिश O N के साथ मातरक अभिलंब सदिश है तथमाना की सदिश R समतल पर बिंदू P का इस्थिदी सदिश है तब समतल का समी करण मात्रक सदिश N के साथ सदिश R बराबर D कारतिय रूप में समतल का समी करण माना की सदिश R बराबर X कैप I जमा Y कैप JZ कैप K है LX जमा MY जमा NZ बराबर D जहां L, M, N, कैप N की दिखो जाए है एक दिए गए बिंदू से होकर गुजरने वाले तथा एक दिए गए सदिश के लंबवत समतल का समी करण माना की सदिश A मूल बिंदू O के सापेक्ष समतल पर एक दिए गए बिंदू A का इस्थिती सदिश है तथा माना की सदिश R समतल पर किसी बिंदू R का इस्थिती सदिश है यदि सदिश N समतल का सदिश अभी लंब है तब सदिश N समतल की प्रतिक रेखाओं के लिए लंबवत होगा इसलिए सदिश N सदिश AR के लंबवत है अता समतल का समी करण सदिश AR और N का डौट कुड़न बराबर 0 अत्वा डौट कुड़न सदिश R घटा सदिश A और सदिश N बराबर 0 कार्तिय रूप में समतल का समी करण है माना की सदिश R बराबर X कैप I जमा Y कैप J जमा Z कैप K सदिश A बराबर X1 कैप I जमा Y1 कैप J जमा Z1 कैप K सदिश N बराबर A कैप I जमा B कैप J जमा C कैप K तब डौट कुड़न सदिश R घटा सदिश A और सदिश N बराबर 0 ने होता है A गुणा X घटा X1 जमा B गुणा Y घटा Y1 जमा C गुणा Z घटा Z1 पराबर शुने जहां A, B तथा C समतल के दिक अनुपात हैं तीन गैर समरेक बिंदूं से गुजरने वाले समतल का समी करण जदी R समतल पर इस्थित सदिश R के साथ कोई बिंदू है तब चुणकि A, B, C तथा R एक यही समतल पर हैं इसलिए A, R, A, B, A, C एक समतल पर हैं इसलिए डॉट गुडन सदिश A, R तथा क्रोस गुडन सदिश A, B और सदिश A, C बढ़ाबर शुने या डॉट गुडन सदिश R घटा सदिश A तथा क्रोस गुडन सदिश B घटा सदिश A तथा सदिश C घटा सदिश A बढ़ाबर शुने कार्तिय रूप में चप के तठा सदिश रूप परालबर x ca i जह्मा y ca j जह्मा z ca k संतल का समिकरन है पंक्तिय अनुसार सारनेक प्रतंपंति x घटा x1 y घटा y1 Z घटा z1 द्वितिय पंक्ति x2 घटा x1 y2 घटा Y1 Z2 घटा Z1 तृतिय पंक्ती X3 घटा X1 Y3 घटा Y1 Z3 घटा Z1 पराबर शुने एक सम्तल के समीकरण का अंता खंड रूप माना कि O मूल बिंदु है तथा OX OY तथा OZ निर्देशक अक्ष हैं माना कि सम्तल A में OX B में OY तथा C में OZ पर मिलता है तब OA पराबर A OB पराबर B तथा OC पराबर C है इसका ताद पर है कि A, B, C इस्थिती सदेश क्रमशा A कैप आई जमाँ 0 कैप J जमाँ 0 कैप K 0 कैप आई जमाँ B कैप J जमाँ 0 कैप K 0 कैप आई जमाँ 0 कैप J जमाँ C कैप K इसका ताद पर है सम्तल का समीकरण है X बटा A जमाँ Y, बटा B जमाँ Z, बटा C पराबर 1 दो दिये गए सम्तलों के प्रतिछेदन से होकर जाने वाला सम्तल हमें ग्याद है कि सदिश R तथा सदिश N एक दो सम्तलों का डॉट कोड़न बराबर D एक एवं सदिश R तथा सदिश N दो का डॉट कोड़न बराबर D दो एक रेखा के साथ एक दूसरे को प्रतिछेद करती हैं इस रेखा के बिंदू दोनों सम्तलों के लिए उभैनिष्ट होते हैं इसके अतिरिक्ट दोनों सम्तलों के समीकरण को संतुष्ट करने वाले बिंदू निम्न समीकरण को भी संतुष्ट करते हैं डॉट गुडन सदिश R तथा सदिश N1 जमा लेम्डा सदिश N2 बरावर D1 जमा लेम्डा D2 जहां लेम्डा R के अंतरकत है. कार्थिय रूप में यती C2 कैप के तब सम्तल का समिकरण है A1X जमा B1Y जमा C1Z घटा D1 जमा लेम्डा गुणा A2X जमा B2Y जमा C2Z घटा D2 परावर शूने दो रेखाओं की सम्तलियता यदी दो रेखाएं सदिश R बरावर सदिश A1 जमा लेम्डा सदिश B1 सदिश R बरावर सदिश A2 जमा मियू सदिश B2 सम्रेखिये हैं तब उनके अभवेनिष्ट तल प्रतेक सदिशों के समानंतर होने चाहिए सदिश A2 घटा सदिश A1 सदिश B1 सदिश B2 अर्थाथ इन सदिशों को सम्रेखिये होना चाहिए अतैव डॉट गुडन सदिश A2 घटा सदिश A1 एवं क्रॉस गुडन सदिश B1 और सदिश B2 बरावर सुने कार्थिय रूप में यदि रेखाएं हैं X घटा X1 बटा A1 बरावर Y घटा Y1 बटा B1 बरावर Z घटा Z1 बटा C1 तथा X घटा X2 बटा A2 बरावर Y घटा Y2 बटा B2 बरावर Z घटा Z2 बटा C2 तब रेखाओं वाले समतल का समिकरण है पंक्ति अनुसार स्वारणडेक प्रथम पंक्ति X घटा X1, Y घटा Y1, Z घटा Z1 दुईतिय पंक्ति A1, B1, T1 तृतिय पंक्ति A2, B2, C2 बराबर 0 दो समतलों के बीच का कौन दो समतलों के बीच के कौन को उनके अभिलंबों के बीच कौन के रूप में परिभाशित किया जाता है माना की दो समतलों के बीच का कौन ठीटा है तब डॉट कुड़न सदिश आर तथा सदिश N1 बराबर D1 तथा डॉट कुड़न सदिश आर तथा सदिश N2 बराबर D2 तब थीटा दो सदिशों N1 तथा N2 के बीच का कौन है? कौस थीटा बराबर मापांग डॉट गुड़न सदिश N1 तथा सदिश N2 भाग मापांग सदिश N1 मापांग सदिश N2 कारतिय रूप में यदि थीटा दो समतलों के बीच का कौन है? A1X जमा B1Y जमा C1Z जमा D1 बराबर 0 तथा A2X जमा B2Y जमा C2Z जमा D2 बराबर 0 इसलिए कौस थीटा बराबर मापांग A1A2 जमा B1B2 जमा C1C2 भाग वर्ग मूल A1 जमा B1 वर्ग जमा C1 वर्ग गुणा कवर्ग मूल A2 वर्ग जमा B2 वर्ग जमा C2 वर्ग एक सम्तल से एक बिंदो की दूरी सदिश रूप में एक इस्तिती सदिश A से लंब की सम्तल के लिए लंबाई डौट कुरन सदिश R तथा सदिश N पराबर D को निमन प्रकार से दिया जाता है कारतिय रूप में एक बिंदो P X1 Y1 Z1 से लंब की सम्तल के लिए लंबाई AX जमा BY जमा CZ बराबर D नीचे थी गई है उधारण एक बिंदो 4 दो घटा एक की सम्तल से दूरी ग्याद कीजे हल दिया गया है सदिश A पराबर 4 कैप I जमा 2 कैप J घटा कैप K सदिश N पराबर 3 कैप I घटा 4 कैप J जमा कैप K तथा D पराबर 10 सम्तल से बिंदू 4 दो घटा एक की दूरी बराबर मापांक 12 घटा 8 घटा 1 घटा 10 बटा मापांक वर्कमोल 9 जमा 16 जमा 1 पराबर 7 बटा वर्कमोल 26 एक रेखा और एक सम्तल के बीच का कौन सम्तल के अभिलंब तथा रेखा के बीच का कौन पूरक होता है सदिश रूप में यदि रेखा का समिकरण सदिश R बराबर सदिश A जमा लेमडा सदिश B है एवं सम्तल का समिकरण सदिश R तथा सदिश N का डॉट कौरण बराबर D है तब सम्तल के अभिलंब तथा रेखा के बीच का कौन थीटा है अता सम्तल तथा रेखा के बीच का कौन फाई निम्ननुसार दिया जाता है 90 घटा थीटा अर्थाद साइन 90 घटा थीटा पराबर कौस थीटा तथा साइन फाई या फाई निम्न है क्या आप जानते हैं लियुनार्ड यूलर एक सुईस गणी तगे तथा एक भौतिक शास्त्री थे तथा उन्होंने त्री विम्य आकरितियों एवं उनके विशलेशन में बहुत अच्छा यूगदान दिया उन्होंने विश्रेश रांत्मक जयमिती, त्रीकोन मिती, जयमिती कलन और संख्या सिध्धान्त सहित भौतिकी और गणित की विश्त्रित श्रिंखला के लिए बहुत बढ़ा योगदान दिया सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में तोहराएं एक रेखा की दिक कोजिया को अक्षों से धनात्मक दिशा के साथ रेखा दोरा बनाए गए कौन की कोजियाओं के रूप में परिभाशित किया गया है तीन संख्याएं जो एक रेखा की दिक कोजियाओं के समानुपाते होती हैं रेखा का दिक अनुपात कहलाती है यदि L, M, N एक सरल रेखाओं की दिक कोजियाओं हो तब L वर्क जमा M वर्क जमा N वर्क बराबर एक है समीकरण सदिश आर घटा सदिश आर शून ने बराबटी सदिश वी दिये गए सदिश वी तथा दिये गए बिंदू से होकर गुजरने वाली रेखा एल का एक सदिश समीकरण कहलाता है कार्थिये रूप में X घटा X1 बटा A बराबर Y घटा Y1 बटा B बराबर Z घटा Z1 बटा C यदि रेखा L पर सदिश A, B तथा R क्रमशा A, X1, Y1, Z1, B, X2, Y2, Z2 तथा P, X, Y, Z के स्थिती सदिश हों तब रेखा L का सदिश समिकरण है सदिश R बराबर सदिश A चमा लेम्डा गुणा सदिश P घटा सदिश A लेम्डा वास्तिविक संख्या के अंतरगात आता है रेखा का कारतिय समिकरण है X घटा X1 बटा X2 घटा X1 बराबर Y घटा Y1 बटा Y2 घटा Y1 बराबर Z घटा Z1 बटा Z2 घटा Z1 यदि A1, B1, C1 तथा A2, B2, C2 रेखा के दिकन उपात है तब दो रेखाओं के बीच का नियून कोन ठीटा निम्ण द्वारा दिया जाता है यदि दो त्रियक रेखाएं हैं सदिश R बराबर सदिश A1 जमा लेम्डा सदिश B1 सदिश R बराबर सदिश A2 जमा मियू सदिश B2 तब रेखाओं के बीच की लगुत्तम दूरी D निम्ण है कार्थिय रूप में रेखाओं के बीच की लगुत्तम दूरी निम्न द्वारा दी जाती है दो समनांतर रेखाओं सदिश R बराबर सदिश A1 जमा लेम्डा सदिश B सदिश R बराबर सदिश A2 जमा मेउ सदिश B के बीच की दूरी निम्न है दूरी D पर सम्तल के समिकरण का सदिश रूप है सदिश R गुना कैप N बराबर D जहां कैप N सम्तल के अभिलंब का मातरक सदिश है कार्दिक रूप में सम्तल का समिकरण है LX जमा MY जमा NZ बराबर D जहां L M N कैप N की डिक को जाए हैं एक दिए गए सदिश तथा एक दिए गए बिंदु से होकर गुजरने वाले सम्तल का समिकरण है सदिश R गटा सदिश A गुना सदिश N बराबर शूने कार्दिये रूप में A X गटा X1 जमा B Y गटा Y1 जमा C Z गटा Z1 बराबर शूने जहां A B तथा C सम्तल के दिक अनुपात हैं एक सम्तल के समिकरण का प्रतिशेदक रूप है X गटा X1 बराबर A बराबर Y गटा Y1 बराबर B बराबर Z गटा Z1 बराबर C1 और X गटा X2 बराबर A बराबर Y गटा Y2 बराबर Z गटा Z2 बराबर C2 है तब रिखाओं वाले सम्तल का समी करण दिम्न होगा यदि दो सम्तलों के बीच का कोंड थीटा है तब डॉट कुणन सदिश R और सदिश N1 पराबर D1 तथा डॉट कुणन सदिश R और सदिश N2 पराबर D2 तब थीटा को इस प्रकार लिखा जा सकता है एक स्दिश E से लंब की सम्तल के लिए दूरी सदिश R और सदिश N बराबर D का डॉट कुणन नीचे दिया गया है रेखा सदिश R बराबर सदिश A जमा लेम्डा सदिश B तथा समतल सदिश R और सदिश N बराबर D का डॉट कुरन है तो बीच का कौन फाई नीचे दिया गया है